बॉलिवर्ड इंडस्ट्री में अपि दमदार एक्टिक से कदब रखने वाले दवाज होती, सिर्दिकी ने फिल्हाल की एक इंटर्व्यू किया है इंटर्व्यू थो उन्होंने बताया है कि पाकिस्तानी सिंगर है जो है बहर्पा पाकिस्तानी सिंगर मुमिना मुस्तभासन और आसीम अजहर ने 30 साल पहले कोग स्टूडियो के लिए 13 वो प्यार गान गाया था जो जम्रतर स्थ ही ठुवा था गाना कितना पसंद किया गया इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि यूट्यूब पर इसे 132 मिलियन से ज्यादा लोग दे चुके हैं इसके शोहरत से बोलिवुट स्टार नमजुतीन सिदिकी भी अच्छूते नहीं रह सके और वो भी इस के तेवाने है नमजुतीन सिदिकी ने अरबास खान के साथ एक इंटव्यूर बताया कि मंटो की शूटिंग के दौरान वो इस गाने को बार बार सुना करते थे वो उन्हें कहा कि मंटो की शूटिंग के दौरान वो सिर्फ एक गाना सुना करते थे इसे पाकिस्तान की सिंगर मुमिना मुस्तहसन ने गाया है और इसका नाम तेरा वो प्यार है वो इस कदर इस गाने को पसंद करते थे कि गाना सुनने के बाद अपना सीन किया करते थे नवाजुतिन सिदिकी ने कहा कि हाला कि गाना और मंटो पोवी का कोई कनेक्शन नहीं था लेकिन पता नहीं क्यों वो इसे बार बार सुनते रहते थे जब भी वो इसे सुनते थे उनका आग में विश्वास बढ़ जाता था अजहर ने इस इंटर्वियो की एक क्लिप अपने इंस्टेग्राम पर शेर किया जोसका क्याप्शिन है जब आपका पसंदीदा आप्टर रोजान आपका गाना सुनता है शुक्रिया आट नवाजुतिन सिदिकी सुन करने जाता था उस सौंग को एक बार सुन लेता था पते हैं इस से कोई मैच ही नहीं करता था उसकी कोई भी चीज बट वो सुनके जब मैं सीन करता था तो मैं किसी हाई में चले जाता था